आज अपने एक ऑब्जेक्ट राइप क्यूशन पेपर का ध्यान करेंगे और ये सुडेंट के रिकमंट पे बनाया गया है कि जनल साइंस के सरा टॉपिक हैं वो हमें पढ़ाईए तो मैं कंटिनू बाइलोजी के जो भी टॉपिक होंगे एपिसोड होंगे उसमें बीच पीच में कंटिनू जितने भी टॉपिक हैं अससी सीजियल का है कम्पिटिटिव अग्जाम जितने भी है पटवार प्रिक्षा है उनको मद्य नज़र रखते हुई ये मैं पूरे पूरे ये एपिसोड बनाऊंगा तो उसके नोटिफिकेशन को अपने जानने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे तो आज का जो क्यूसन पेपर है वो बड़ी मेंत के साथ बनाया गया है और बड़े अच्छे परसन है वो लिए है इसके बाद में जब भी मैं टॉपिक बनाऊंगा वो टॉपिक क्या है पूरे एक एक स्पेसिफिक टॉपिक के ही होंगे मतलब एक जैसे मान लोगी सेल का है तो सेल के उपर ही जनल साइंस के जितने भी क्यूसन है वो बनाऊंगा तो इसी तरह जितने भी टॉपिक होंगे वो अलग-लग अपने डालेंगे तो उसको आप देखोगे तो पहला क्यूसन है टीबी रोग के नियंदरन के लिए यह किस टिक्के का उप्योग किया जाता है यानि BCG यानि टिक्के का जो उप्योग किया जाता है वो है BCG यानि शेयरोग या टीबी होता है तपैदिक होता है उसके काम में BCG का टिका लगाया जाता है इंसुलीन रक्त में किसकी मात्रा नियंदरित होती है इंसुलीन क्या ह पीत्रस का निर्मान कहा होता है यप्रृत में होता है या लीवर में होता है बिली वरडीन होते हैं यह बटपन में बनते हैं। वीशाज है गिले के वुच्त है इसके बाद आधू बेक्टरी में किस प्रकार की उर्जा का संरए होता है यह अपने रसाइनीक उर्जा का रूप में संपे होता है या संग्रीत होती है जून किस बोतिक राशी का मतरख है यानि कारेक यह फिजिक्स का परसन है और टेसला किस बोतिक राशी का मतरख है चुंद किये छेत्र का टेसला important question है और यह RS में भी आया है तो चुंद किये छेत्र के रूप यह जो मतरख है उसके रूप में टेसला को लिया जाता है अरीबाली का रोग किस पसल में होता है यानि बाजरा में होता है बोटनी से समझती ये परसन है अरीबाली का रोग है बाजरा में पागल कुट्पे के काटने इससे ओने वाले रोग का नाम जल बिती या हाइड्रोफोबिया कहते है जल बिती या हाइड्रोफोबिया या रेबीज हो जाता है अंडे का बाहरी आवरन किस चीज से बना उता है मतलब केल्सिम कार्बोनेट से बनाता है या सीए स्यो थरी से बना उता है प्रोटीन का पाचन कौन सा एंजाइम करता है प्रोटीन का पाचन है वो मारे श्रीद में ट्रिप्सिन का जो ट्रिप्सिन ए एंजाइम है वो करता है, ट्रिप्शिन एक ट्रेसी क्या है, प्रोटिन को प्चाने वाला एंजाइम होता है, और आसानिक दरिश्टी से वाटर ग्लास का क्या नाम है, सोडियम सिलिकेट, सोडियम सिलिकेट है, वो वाटर ग्लास का दूसरा नाम है, वाईयू की गतिम आपने किस का प्योग होता है एनिमो मिट्र का होता है जो एक बार आपने पढ़ा होगा एनिमो मिट्र है वो क्या है एक तरसे वायू की गतिमापने के काम में आता है मनुश्य के स्रीर में रख्त सुधी करन की परिक्रिया को क्या कहते ह। यानि है जा अपऊहन केते हैं क्या बोलते हैं अपऊहन ब्लट के अंदर जितने भी अप्सीस्ट होते हैं उनको बाहर निकालने का काम महीद करने की वीद्य दिवारा होता है क्योंकि हमारे सरील में अपसीस्ट है वह एक्यों भा जाती है उसके विज़ेंन की हुआ उनको अलग किया जाता हैED और उस अलग करने की वीदी है उसको ऑलते हैँ, डायले या बैक्टिरिया के दुवारा टीटनस रोग होता है वैसे तो मैंने वाइरस जनित रोग है वो एक वाइरस टोपिक है वाइरस नाम से टोपिक दिया गया है उसमें मैंने वो पूरे रोग हैं वो डाल दिये थे इसके लावा मैं एक नया टोपिक और डालूँआ जो वाइरस है या बैक्टिरिया है तो उस पर जितने या प्रोडो जोवन है जिससे होने वाले रोग है उन पर एक निया टोपिक लेके उस पर वीडियो डाल दूआ तो उससे अपने चित्रे से याद हो जाएंगे और ट्रिक के साथ डालेंगे और अगला क्यूसरे मानव श्रीर का फिर अथानमें पोइंट श्रीक और अभार्ने अट होता है या इक प्रेसे औस ता पान होता है या अधिकन इन फन कंवे उसकता है तो को बुखार का संकेत नहीं होता ये एक तरह से एलग लग तेमदेच्री डाले हो वो अलग लग हो हो सकता है लेकिन ओस्त जो तापमान है वो सेंदिस डिग्री सेंडिग्रेड या ठाने पॉइंट्स है फार्ने आइड माना जाता है लाल रख कनिकाएं अगला क्यूशन है अपने थोड़ा सा उपर कर लें अपने हां ला रख कनिकाएं कहां बनती है अस्ति मजा या बोन मेरो यह अपने हमारे सिरीद के अंदर क्या है अडियों का बीच का जो भागखोक लावता है और इतरे सरंदर यूख तो होता है तो वहांपर क्या है अला रख कनिकाएं या आर बी सी बनती है यह वहांपर अपने ला रख कनिकाएं बनती है कौन सा हार्मोन करो या मरो हार्मोन कहलाता है यह इंपोर्डेंट पर्सन है और यह आरेस में भी आया हुआ है तो एडिनल गरंथी होती है हमारे सिरीद में और उससे एक हार्मोन बनता है एडिनलीन और यह एडिनलीन हार्मोन है कब स्क्रेशन हो सबस्iao पॉश्य सबस पॉश्य आप की समावना है पूरी रहती है अस्रुगेस का साइनिक नाम है alpha chloro-acetophenon अगला क्यूंज लेखिए बारतियविज्यान सनस्तान कह הנ यह आप सभी जानते हैं बैंगलोर में है बारतिय विज्यान सनस्तान है वो कहा है बैंगलोर में है रगत डाव कि सियंतर दवारा मापा जाता है यानि एक तरह से हमारे स्रीट के अंडर क्या है वी पी बुलते हैं रक NEW ब्रत प्रेशर भी कहते हैं या बीपी यह स्पाइगनो मेनोमेटर द्वारा बापा जाता है स्पाइगनो मेनोमेटर द्वारा इसको अपने मापा जाता है एक स्टेथेस्कोप होता है जो डोक्टर लोग क्या करते हैं, अपने गले में डाल कर गुमते रहते हैं, तो उसको बोलते हैं, स्टेथेस्कोप, उसे अपने हाट्बीट की, यानि जो हाट्बीट है, उसका पता लगा जाता है, कि हड्दे की दर्कन है, वो किस तरह से चल रही है, या अंदर मारे स्रीक के अंदर जो फेपड़ों के अंदर जो भी आवाज आती है उसका पता लगाने के लिए यानि स्टेटिस्कोप का व्योग किया जाता है अब है अगला क्यूशन बी-सी-जी का टिका किस रोग के उपचार के लिए लगाते हैं बी-सी-जी यह पहला परसन था उसका दूसरा उ है बाइस हुआ है शरीत का कौन साहग रोधीर्वेंग का करह करता है पलिहा स्प्लीन यह एक द्रह से रोधीर्वेंग का कार्या है को पलिहा क्रता है पानी का गंताउ् किस ताप पर आधीक्तम होता है यानि चार डीग्री संटेग्रेड़ पर leOOOO बहुत से जाता है इन्ही ह हमारे जो जल को जमाए जाता है या जिरो डिग्री सेंटीग्रेड तक लाए जाता है तो उसमें उतार सडावाए कुछ अजीव होते हैं मतलब चार डिगरी सेंटीग्रेड पर क्या है, आयतन तो क्या है, कम हो जाता है, और वजन क्या है, इसका ज़्यादा हो जाता है, इसलिए वो पानी क्या है, पेंदे में ज्याता है, जाता रहता है, और जैसे क्या 0 डिगरी सेंटीग्रेड पर जब पानी का टेमपरेशर आएगा, तो वो क्या है एक तरसे आयतन बढ़ जाता है या उसका गंतव क्या हो जाता है पानी से कम हो जाता है इसलिए बर्फ है वो क्या है उपर तेरती रहती है या यह मानिए कि पानी से जो बर्फ का गंतव होता है वो कम होता है या पानी का गंतव है वो ज्यादा होता है किस विट अगला है दमनी कीति उर्ता मापने के लिए को सिए यह नित्र का यह प्यों के खता है यह आपने का कां करता है यह इस यहोति है और आगेए अगे किने और भी है तो इसके बारे में मैं अपने ये 50 क्यूशन है वो बनाए हैं तो 50 ुशन है वो उब इसी एपीटिट में अपने इसका पूरा ध्यान करेंगे अगला क्यूशन है प्लास्ट वपैरिस किस से बनता है जिपसम से बनता है और ये अपने हडियों को जब हडियां तूट जाती है तो जोडने के ये उसके उपर किया है प्लस्टर या प्लस्टर पेरिस से किया जाता है जीन सबत का प्रतिवादन किस ने किया था? W.L. Johnson ने किया था अगला कियूशन बारत में अंत्रिक्स आयो की स्थापना कब्ल हुई जून 1902 में हुई थी बारत का पहला करतरी मुखर है ये सबी को पता है छोटी-छोटी क्लासों में क्या शुरू अपने शुरू में पढ़ लेते हैं पार याबट है हो छोटी क्लाशन को सय दिया गया है वह से एंटि ति法oda का पहली बार प्रियोकिस ने ऐख एञेफाने झेञा था अलेकजेंडर फ्लैमिंग ने किया था उदों की वर्दी किस यंतर द्वारा मापी जाती है या किस द्वारा मापी जाती है या मापी जाती है वो है प्रिश्को ग्राफ प्रिश्को ग्राफ पुशिका में आतमत्या की थेली किसे कहा जाता है या खैली है कौन सी होती है क्या कहलाती है उसको लािसमों कहते है यानि लािसमों है उसमें अप गटख enんजाइम पायते हैं और 40 प्रकार के होते है या इड्रोलाइटी का अपने उसमें पायते हैं जो ऑषिकाकूँ भी कहा है बचा देते हैं और यह एक तरह से अतम गाती खैली कहलाती है कार्बामाइड किसे कहते हैं कार्बामाइड है important cerion hygien और यूरिया को कहा जाता है इमली में कौन सांबल है ये समाने साफर्सन है जो सरदी को आता है टार्टरिक होता है इसके लावा दही में लैक्टिक होता है एक चिंटी के अंदर भी पाय जाता है उसको अपने बोलते हैं फार्मी कंबल कौन सा होता है फार्मी सेव के अंदर अकजेलिक एसिड पाय जाता है ठीक है इससे अगला क्यूशन देखिए नागा साकी पर गिराए गए बम में किस ततो का अप्रियों किया गया था इंपोर्टेंट है प्लुटोनियम प्लुटोनियम किसका गया था प्लुटोनियम का अनुवासी गुनों के वहक कौन होते हैं मतलब इंपोर्टेंट है क्रोमोसोम या जीन होते हैं क्या होते हैं क्रोमोसोम या जीन मतलब एक दरह से RNA DNA है तो जीन या क्रोमोसोम से बने होते हैं या क्रोमोसोम में वो पाए जाते हैं तो इसी दरह से क्रोमोसोम भी हो सकता है जीन भी हो सकता है DNA RNA भी हो सकता है यानि DNA की इंपोर्टेंस होती है इसमें कई जो जी होते हैं सुक्षम उनमें RNA भी क्या है अन्वा सिक्त दार्थर के रूप में पाए जाता है जैसे जिवानों के इंदर है शरीर में oxygen की पूर्थी किसके माध्यम से होती है आर बीसी यानि रेड बलड कारपल्स होती है या आर बीसी भी कहते हैं लालक कनिकाएं भी कहते हैं क्योंकि उनमें ओ इमोगलोबिन पाए जाता है क्या पाए जाता है और वह उक्स जithयंके साथ में ओक्सी मॉगलोबिन वे आता है और पूरे बलड के अंदर, वह पॉंच जाता है बलड के साथ में चैचांब के टीके कि खोज किस ने की थी项 जैनरत ने की थी ये भी चोटी क्लास्स में अपने पढ़ लेते हैं इंसुलीन की खोज किस ने की थी बैंटिंग ने की थी इंसुलीन यानि एक तरह से कैं है अपने पहले भी पढ़ लिया था यानि एक तरह से मधुमय रोग के अंदर जी हो हार्मोन है वो काम में आता है या ब्रेड को यह शोरी शर्क्रा को क्या है नियंतरित करता है फ्रोटि क्ल letzteलीन है जो गेस के eşya के द्वारा जलदी काने में प्रकार रग किस के कारण होता है यूरो क्रोम के द्वारा होता है किस के द्वारा होता है यूरो क्रोम के कारण रग का थक्का किस रोग में नहीं जमता मतलब हमारे सिरी के अंदर जो बलड होता है उसकी एक समयने पर किरी आउती है बलड कलोटिंग होना लेकिन ऐसे भी कई रोगी होते हैं जो जनमजात उमको ये मिलता है रोग वो होता है हीमोफिलिया इसमें क्या बलड का थक्का नहीं बनता है अगर थोड़ी सी ख्रोंच लग जाती है तो बलड के हलगातार बहता रहता है और ये बड़ी बयानक इस्तिती होती है ये अगर मेलाओं के अंदर होती है तो मेलाओं मतलब जो लड़की होती है उसके लिए बड़ी emotion है या भाव ऐसा है कि वो जैसे menstrual cycle शुरू होता है menstrual cycle जैसे MC शुरू होती है तो वो बंद नहीं हो पाती है और उसकी death भी हो सकती है तो ये इमोफिलिया के अंदर होता है मतलब blood का ठका है वो नहीं जमता है तमाटर का रंग पकने पर लाल क्यों हो जाता है उसमें कौन सा वरनक पाय जाता है वो होता है लाइकोपीन कौन सा लाइकोपीन सरुपर तो घरबादान भारत में कब प्रार्रम किया गया important question है 1942 में किया गया हेमेटाइड किस का ऐसक है आयरन का है कई बार पुछा गया के प्रों में और इसके बाद में अपने प्रसा यह परसन देख लीजिए टमाटर का रंग पकने पर लाल क्यों हो जाता है लाइकोपीन हो जाता है और स्रोपरताँ गर्वादान भारत के अंदर का प्रार्म गया उननीस सो ब्यानिस में किया गया था हेमेटाइड किस का ऐसक है आयरन का है यानि लोहे का है सुरिये से उर्जा का निर्मान किस पर किरिया के कारण होता है important question है ना भी किये सहलेन एक दूसरा आपने एक तरह स जो परमानों को होते हैं उसमें क्या होता है ना भी किये स्रंखला अभी किरिया होती है और पोदों के किस बाग से अल्दी प्राप्त होती है यानि तने से उखती है मतलब एक तरह से तने द्वारा ही क्या है अल्दी का अल्दी को प्राप्त किया जाता है या उसी परकंद क कहते हैं को सिका का उर्जागभर है किसे कहते हैं सिंपल शागियूस नहीं मायटवकूंड्रिया को कहा जाता है अमलिय मिरदाक उस्दारने के लिए क्या प्रियोब में लाते हैं मतलब नहीं हो जाती है और उसको वापीस अपने उदासिन करना है तो उसके लिए कह चुन ना जाता है क्या रहा जाता है चुन्ना एक तरह से सारिय प्रकटि होती है तो अमली और सारिय जैसे अमल और सार मिलते हैं तो दासीन परकिल की आप यह लवन बनते हैं जल बनता है ठीक है और इसके लावा आपने अगला क्यूस्टन है केंद्र की खोज किस वेगानिक ने की साक्यूसन है रहवीज नामक रोग में मिनुष्य का कोन सा अतंत्र प्रवावित होता है मतलब यह पहले भी परसन रहवीज से स्रवंदीत आ गया था अलकि कुट्छे के काड़ने से होता है और इसमें तंत्री का तंत्र है वो क्या है प्रवावित होता है पाचन की से ताप का नियंत्रन होता है यानि श्रीर का ताप नियंत्रन है वो तवचा से होता है जैसे कई बार के उती गर्मी पढ़ती है गर्मी पढ़ने से के हमारे श्रीर का जो तंत्र होता है एक तरह से स्वेध गरंथिया होती है वो पसीना सीने के रूब में पानी को बहार नि उच्छे डाउन हो जाता है इस तरह से क्या है तबचा है वो आपका नियंतरन करने के काम में आती है लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है बदर टाइलीन टाइलीन या एमाइलेज कौन सा एमाइलेज इमाईलेज एंजाइम है जो हमारे लार में पाय जाता है और कार्बाइडेट को सरक्रा में कनवर्ट करता है तो इस तरह से ये 55 क्यूसन है आज के एपिसोड में और मैं अगले जो एपिसोड आएगा तो उसमें एक टॉपिक स्पेसिफिक लेकर उसके जो भी बड़ी आक्यूसन बनते हैं वो एक टॉपिक के एपिसोड में डालूँगा जिससे वो एक टॉपिक पुरा कलियर हो जाए तो ये वेपर जो बना है वो एक mix-up है और एक्जाम की दरश्टी से important भी है आपने पढ़ा होगा अच्छा लगा होगा thanks for watching धन्यबाद